अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं हूं faid malik और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल Islami Akhlaq। तो वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे ये गुजारिश करता हूं कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को आप SUBSCRIBE कर लें और साथ में बेल के आइकन पर भी क्लिक कर दें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिलती रहे। चलिए अब वीडियो शुरू करते हैं।
दोस्तों, एक अल्लाह वाला एक बुजुर्ग कहीं जा रहा था और ये वक्त दोपहर का था। उन्हें जाते जाते नींद आई और रास्ते में एक पेड़ मौजूद था और ठंडी हवा चल रही थी, तो वो बुजुर्ग कुछ देर सुस्ताने के लिए पेड़ के नीचे बैठ गए और जब उनकी आंख लगी तो ख्वाब में इसी पेड़ ने उन बुजुर्ग से कहा कि बाबा जी, अगर तुम भी मेरी तरह पेड़ बन जाते तो क्या ही बात होती। ख्वाब की दुनिया में ही बुजुर्ग ने पेड़ को कहा कि मैं तेरे जैसा क्यों बन जाऊं, पहले अपने अंदर कोई खूबी तो बता कि तेरे अंदर ऐसी क्या खूबी है कि मैं इंसान हूँ और तू चाहता है कि मैं तेरे जैसा बन जाऊं। पेड़ ने कहा कि मेरे अंदर खूबी ये है कि अगर कोई मुझे पत्थर मारे तो मैं उसे फल देता हूँ, इसलिए तो मेरे जैसा बन जाना इतना आसान नहीं। ये सुनकर बुजुर्ग बड़े हैरान हुए और हैरानगी के साथ पूछा कि ए पेड़, अगर तू इतना ही अच्छा है तो फिर अल्लाह ने तुझे आग की गिज़ा क्यों बना दिया है? दोस्तों, ये मामला क्या है, वो बुजुर्ग कौन थे और उनकी पेड़ के साथ क्या बातचीत हुई, ये सब हम आपको तफसील से बताएंगे। लेकिन उससे पहले हम आपको ये बताना चाहते हैं कि
हमारे पास बहुत सारे ईमेल्स और मैसेज आ रहे थे कि हमें शुगर की दवाई बताइए। तो अगर आपको शुगर की बीमारी है या धात की बीमारी है या मर्दाना ताकत से रिलेटेड कोई भी बीमारी है तो हमारे पास इन सब बीमारियों की दवाई मौजूद है, जिससे आपकी बीमारी गारंटी से जड़ से ख़त्म हो जाएगी। आपको सिर्फ ये दवाई एक बार ही मंगानी होगी, एक बार से ही आपकी दवाई से आपकी जो बीमारी है वो जड़ से ख़त्म हो जाएगी इंशाअल्लाह। हमारे जो आलिम हैं उन्होंने इस दवाई पर पढ़ाई की है, वसाइफ की हैं। तो अगर आप दवाई मंगवाना चाहते हैं तो हम कुरियर से आपके पास दवाई भेज देंगे। दवाई के प्राइस भी ज़्यादा हाई नहीं है। दवाई मंगवाने के लिए आप स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप करके दवाई ऑर्डर कर सकते हैं और ज़्यादा जानकारी के लिए आप व्हाट्सएप पर मैसेज करें।
दोस्तों, बुजुर्ग ने ये सवाल किया कि तू बता कि तुझे क्यों जला दिया जाता है, लोग तुझे आग जलाने के लिए इस्तेमाल क्यों करते हैं? ये सुनकर पेड़ ने जवाब दिया कि ए बुजुर्ग, मेरे अंदर खूबी के साथ साथ एक खामी भी है, जिस खामी ने मेरी खूबी को खराब कर रखा है और अल्लाह को मेरी ये खामी नापसंद है और अल्लाह ने मुझे आग की गिज़ा बना दिया है। बुजुर्ग ने सवाल किया कि आखिर ऐसी खामी क्या है जिसने तेरी इतनी बड़ी खूबी को भी खराब कर दिया है? पेड़ ने कहा कि बाबा जी, वो खामी ये है कि जिधर की हवा चलती है मैं उधर का रुख इख्तियार कर लेता हूँ और जानदार चीज़ और बेजान चीज़ में यही तो फ़र्क है जो अल्लाह को नापसंद है। अल्लाह उसे जहन्नुम का ईंधन बना देता है। दोस्तों, दरअसल ये वाक़या हमारी सूरत हाल है कि हम भी इसी पेड़ की तरह चल रहे हैं, हम भी कुछ ऐसा ही कर रहे हैं। जिधर हवा चलती है उधर का ही रुख कर लेते हैं। हम नाम हुसैन का लेते हैं और हमारी हरकतें यजीद की तरह होती जा रही हैं। मस्जिद में नमाज़ पढ़ने के लिए भी चले जाते हैं और अगर मस्जिद से निकलकर कोई गलत काम को कहे जिसमें लुत्फ़ हो, तो हम ये भूलकर कि अभी तो हम अल्लाह से अपने गुनाहों की माफ़ी मांग कर आए हैं, लेकिन फिर भी हम उसके पीछे चल पड़ते हैं। दोस्तों, आज का हाल ये है कि हम खड़े तो नमाज के लिए होते हैं, लेकिन हमारे दिल और दिमाग में दुनिया बसी होती है। हमारा सर तो अल्लाह के सामने सजदे में झुका होता है, लेकिन हमारी सोच कारोबार में होती है। और नमाज भी ऐसे नहीं पढ़ते जैसे अल्लाह ने हुक्म दिया है। रब के इश्क में खालिस बन जाओ। दोस्तों, एक मर्तबा हज़रत राबिया बसरी जा रही थीं। उनके सामने से एक नौजवान आ रहा था। जब एक दूसरे के करीब आए तो नौजवान ने कहा कि राबिया बसरी, मैं तुझसे बड़ी मोहब्बत करता हूँ, तुझसे बड़ा इश्क करता हूँ। राबिया बसरी ने कहा कि अगर तुम मुझसे मोहब्बत करते हो तो मेरी एक बहन है जो मुझसे कई गुना ज़्यादा खूबसूरत है, जिससे अगर तुम चाहो तो शादी कर सकते हो, तो तुम उसको अपना लो। उस नौजवान ने कहा कि वो खूबसूरत बहन कहाँ है? राबिया बसरी ने कहा कि तुम्हारे पीछे खड़ी है। उस नौजवान ने जब पीछे मुड़कर देखा तो राबिया बसरी ने उस नौजवान के मुंह पर थप्पड़ मारा और कहा कि ए बदबख्त इंसान, मोहब्बत राबिया बसरी से करता है और देखता गैरों को है। उस नौजवान को समझ आ गया और कहने लगा कि मैंने दुनिया में किसी औरत के साथ मोहब्बत की और जब पीछे मुड़कर देखा तो मेरे मुंह पर एक तमाचा लगा और मैं कितना बदबख्त इंसान हूँ। दोस्तों, इसी तरह जो इंसान अल्लाह से मोहब्बत का दावा करता है और फिर गैरों से मदद का सवाल करता है, उनके दर पर जाकर झुकता है और उनसे ये कहता है कि आप मुझे अता कीजिए, तो अल्लाह ऐसे शख्स से कितना नाराज़ होता होगा। दोस्तों, ऐसा ही वाक्या एक गांव के अंदर पेश आया। कहा जाता है कि उस गांव के अंदर एक बुजुर्ग मौजूद था और कहा जाता है कि काफ़ी पहुंचे हुए बुजुर्ग थे और उनके पास काफ़ी इल्म था। एक लड़की उन्हें हमेशा अपनी भैंसों का दूध नजराने के तौर पर देने के लिए आया करती थी। एक दिन वो लड़की देर से पहुंची तो बुजुर्ग ने सवाल किया कि ए लड़की, तुम देर से क्यों आई हो? उस लड़की ने जवाब दिया कि मैं आते हुए जिस नदी को पार करती हूँ, आज उस नदी में पानी का बहाव इतना ज़्यादा तेज था कि मुझे उसे पार करते हुए कई घंटे का वक्त लग गया। बुजुर्ग ने कहा कि तुम अल्लाह का नाम लेती और फौरन उस नदी को पार करके आ जाती। लड़की ने कहा कि अच्छा, अगर आइंदा ऐसी कोई सूरत हाल हुई तो मैं अल्लाह का नाम लेकर उसे पार कर दूंगी। दोस्तों, फिर से एक बार वही सूरत हाल पेश आई।
और उस लड़की ने कहा कि बाबा जी, आपने तो वाकई मुझे ऐसा नुस्खा बता दिया था कि जिससे मैंने बहुत ही जल्दी नदी को पार कर लिया था। तो बुजुर्ग ने पूछा कि ऐसा क्या हुआ है? तो उस लड़की ने कहा कि आज जब मैं दूध लेकर आ रही थी तो नदी में फिर से पानी का बहाव बहुत तेज था और मैंने सिर्फ अल्लाह से मदद चाही और अल्लाह को पुकार कर मैं नदी में उतर गई और महसूस हुआ कि जैसे नदी तो कभी चल ही नहीं रही थी और ना ही उसमें कभी पानी मौजूद था। मैंने आसानी से उस नदी को पार कर लिया। दोस्तों, वो बुजुर्ग इतने खुश हुए कि उन्होंने उस लड़की से कहा कि असल मुकाम और मर्तबे की हकदार तो तुम हो कि तुम्हारा अल्लाह पर ईमान इतना पुख्ता है कि तुमने बगैर कुछ देखे पानी के बहाव की फिक्र किए बगैर सिर्फ अल्लाह की मदद चाही और उस मदद पर इतना यकीन कर लिया कि तुम नदी में उतर गई और फिर जिंदा सलामत बचकर वापस आ भी गई हो। तो जिसका ईमान इतना कामिल हो, दरअसल वली वो होता है। लिहाजा मैं किसी मुकाम मर्तबे का मालिक या किसी मुकाम मर्तबे के काबिल नहीं हूँ। दरअसल ये तमाम मुकाम तुम्हें मिलना चाहिए। दोस्तों, ये होता है अल्लाह पर ईमान का मुकाम और अल्लाह पर यकीन करने का आलम कि सिर्फ उससे मदद चाहें, अल्लाह को पुकारें और यूं नदी के बहाव में उतर जाएं कि आपको परवाह तक ना हो, और फिर अल्लाह आपके लिए रास्ते खुद बना देता है। दोस्तों, रब के इश्क और मार्फत इलाही में खालिस बनना बहुत अहम है। जब वो खालिस बन जाए तो फिर उस शख्स के लिए अल्लाह खुद फरमाएगा कि ऐ मेरे बंदे, तू मेरा जिक्र ज़मीन पर बैठ कर करता है, मैं तेरा जिक्र अर्श पर करूँगा। तू मेरा जिक्र गुनाहगारों में बैठ कर करता है, मैं तेरा जिक्र मासूम फरिश्तों की सफ में करूँगा। दोस्तों, जिधर की हवा चले उधर के मत हो जाइए, सिर्फ एक अल्लाह के बन जाएं। जब तक अल्लाह के रहेंगे तो दुनिया में भी कामयाब रहेंगे और आखिरत में भी कामयाबी हमारे मुकद्दर में लिख दी जाएगी। दोस्तों, रब्बुल आलमीन का कुरान करीम में इरशाद है कि ए ईमान वालो, पूरे के पूरे इस्लाम में दाखिल हो जाओ। यहाँ तक कि हमारा उठना बैठना, जीना मरना, जागना सोना, खाना पीना, सांस लेना तक अगर इस्लाम के ताबे हो जाए और हम अल्लाह के अहकामात को अपनी ज़िंदगी पर लाजिम कर लें और ज़िंदगी को यूं गुजारें कि जिस तरीके से अल्लाह ने हुक्म दिया कि मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पर चलो, तो दोस्तों हमारी दोनों जहानों में कामयाबी हमारा मुकद्दर ठहरेगी। उम्मीद करते हैं कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। कमेंट बॉक्स में अपनी कीमती राय ज़रूर लिखें। वीडियो को लाइक करके शेयर करना मत भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़।